हेलो फ्रेंड, मैं हूं देवेन कुंभलवार। मेरे चैनल kd friendz value में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं Gondia Amgaon national highway project के बारे में। यह नेशनल हाईवे का काम तेज़ी से चल रहा है। इस नेशनल हाईवे की फ़िलहाल चौड़ाई पाँच दशमलव पाँच जीरो मीटर है, जिसे अपग्रेड कराकर इसे दस मीटर तक चौड़ा किया जाएगा। इस बीस किलोमीटर नेशनल हाईवे में पंद्रह दशमलव नौ किलोमीटर तक दस मीटर तक हाईवे चौड़ा किया जाएगा तथा दो दशमलव नौ किलोमीटर तक पंद्रह मीटर तक नेशनल हाईवे को चौड़ा किया जाएगा। यह नेशनल हाईवे गोरठा, थाना, खमारी होते हुए आमगांव तक जाएगा। इन जगहों पर नेशनल हाईवे को पंद्रह मीटर तक चौड़ा किया जाएगा तथा यहाँ पर हर गांव में बस स्टॉप और लाइटिंग की सुविधा भी दी जाएगी। इस नेशनल हाईवे में एक रेलवे ओवरब्रिज भी बनाया जाएगा। इस नेशनल हाईवे की टोटल लागत तीन सौ उनचालीस करोड़ रुपए है। यह नेशनल हाईवे पाँच सौ तिरालीस है, जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र सीमा से होते हुए रावनवाड़ी, गोंदिया, थाना, आमगांव, देवरी होते हुए गढ़चिरौली तक जाता है। यह नेशनल हाईवे रायपुर और नागपुर को जोड़ने वाली नेशनल हाईवे नंबर तिरपन को कनेक्ट करता है, जिससे यह नेशनल हाईवे गोंदिया को डायरेक्ट रायपुर और नागपुर से कनेक्ट करता है। इसलिए इस नेशनल हाईवे में वाहनों का संचालन बहुत अधिक होता है।
यह नेशनल हाईवे 10 मीटर चौड़ा होगा मतलब यह थ्री लेन नेशनल हाईवे होगा जिसे कंक्रीट से बनाया जा रहा है। यह सीसी रोड होगा मतलब यह 50 वर्षों से अधिक तक यह सड़कों की चलने की कैपेसिटी होगी मतलब इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी होगी कि यह 50 वर्षों से भी अधिक तक इसमें गाड़ियों का संचालन अच्छे तरीके से हो पाएगा।
आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।